दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि भारत में कितने प्रकार के पासपोर्ट होते हैं? या कभी ये सोचा है कि अगर आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करने जाएंगे तब कौन सा पासपोर्ट आपको मिलना चाहिए? अब आपके मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा कि जब पासपोर्ट एक ही देश का है तो इसे अलग अलग रंगों में आखिर क्यों डिवाइड किया गया? सोच कर देखिए, ये जानना कितना दिलचस्प होगा कि कैसे पासपोर्ट आपके काम और आपके पद के हिसाब से अलग अलग रंगों में बांटे गए हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपको बता दें कि पासपोर्ट क्या है। तो दोस्तों, सरल शब्दों में अगर कहें तो पासपोर्ट एकमात्र यात्रा दस्तावेज है जो किसी व्यक्ति की राष्ट्रीयता और पहचान को प्रमाणित करता है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ नजर डालते हैं कि भारत में कितने प्रकार के पासपोर्ट होते हैं और भारतीय पासपोर्ट में ये पी टाइप क्या होता है। तो सबसे पहले आता है टाइप पी पासपोर्ट या regular passport. Regular passport Bharat में पासपोर्ट का वो प्रकार है जिसका सबसे ज्यादा उपयोग किया जाता है। रेगुलर पासपोर्ट का कवर नेवी ब्लू कलर का होता है। आम लोग साथ ही साथ वी I P भी इस पासपोर्ट को जारी करवा सकते हैं। आप पासपोर्ट का उपयोग अपने पर्सनल रीजंस या फिर जनरल ट्रैवलिंग के लिए कर सकते हैं, जैसे हॉलीडे या बिजनेस ट्रैवल के लिए। एक रेगुलर पासपोर्ट या पी टाइप पासपोर्ट में पी व्यक्तिगत को दर्शाता है, यानी कि पर्सनल को। ये पासपोर्ट छत्तीस से साठ पेज की बुकलेट में उपलब्ध है, लेकिन ये पासपोर्ट पासपोर्ट होल्डर को कोई भी विशेष लाभ नहीं देते हैं। इसका प्राथमिक उद्देश्य विदेशी अधिकारियों को आम लोगों और सरकारी अधिकारियों के बीच अंतर करने में मदद करता है। दूसरे नंबर पर आता है ऑफिशियल और diplomatic passports. जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि diplomatic passports सरकारी काम के लिए अंतर्राष्ट्रीय देशों की यात्रा करने वाले सरकारी अधिकारियों और डिप्लोमेट्स को ही जारी किया जाता है। भारत के प्रतिष्ठित प्रकार के पासपोर्ट में से ये diplomatic passports एक है। ये एक विशिष्ट प्रकार का भारतीय पासपोर्ट है जिसका कवर मेहरून होता है। इंडियन डिप्लोमेट्स, सरकारी अधिकारी और भारतीय विदेश सेवा के अधिकारियों, साथ ही साथ उनके डिपेंडेंट यानी कि उनके परिवार वालों के लिए यह पासपोर्ट जारी किया जाता है। मैरून पासपोर्ट होल्डर्स के लिए विदेश यात्राओं का प्लान बनाना बहुत आसान होता है, क्योंकि इनको कई तरह के फायदे मिलते हैं। जैसा कि इन्हें विदेश यात्रा के लिए किसी भी वीज़ा की जरूरत नहीं पड़ती है। वो कितने भी समय के लिए विदेश में रहें, उन्हें उसके लिए वीज़ा प्रदान करने की जरूरत नहीं पड़ती है। साथ ही इन लोगों के लिए इमिग्रेशन प्रोसेस बाकियों की तुलना में काफ़ी तेज होता है। इन पासपोर्ट होल्डर के खिलाफ कोई भी देश आसानी से मुकदमा नहीं चला सकती है और ना ही भारत की परमिशन के बिना उन्हें अरेस्ट कर सकता है। साथ ही इन पासपोर्ट वालों को किसी भी देश की नागरिकता बाकी अन्य किसी भी पासपोर्ट होल्डर के मुकाबले ज्यादा जल्दी और आसानी से मिल जाती है। अब सबसे आखिर में आता है the official passport और the white passport. अन्य सभी पासपोर्ट में से सफेद पासपोर्ट को सबसे ज्यादा शक्तिशाली माना जाता है, क्योंकि ये केवल भारत सरकार के अधिकारियों को ही प्राप्त होता है। ये पासपोर्ट आमतौर पर सरकारी कर्मचारियों को ही दिया जाता है जो राष्ट्रीय कामों के लिए देश का प्रतिनिधित्व करने विदेश जाते हैं और विदेश में तैनात इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के सदस्यों को भी मिलता है। इसे टाइप एस पासपोर्ट भी कह सकते हैं। एस का मतलब सर्विस से है।
तो चलिए इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि पासपोर्ट इश्यू कैसे कराया जा सकता है। इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे पासपोर्ट सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। इसके बाद आप अपना नाम, नज़दीकी पासपोर्ट ऑफिस, मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी, जन्मतिथि और लॉगिन आईडी जैसी जानकारी दर्ज करें। इसके बाद पासपोर्ट सेवा के ऑप्शन में जाके अप्लाई करें। फिर अपॉइंटमेंट बुक कराएं और एप्लीकेशन फॉर्म की रिसिप्ट प्रिंट कर लें। इसके बाद अपॉइंटमेंट वाले दिन पासपोर्ट ऑफिस जाएं और फिर अपना पुलिस वेरिफिकेशन कराएं। फिर स्पीड पोस्ट से आपका पासपोर्ट आपके घर आ जाएगा। तो दोस्तों, ये थी भारतीय पासपोर्ट से जुड़ी कुछ जानकारी। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि क्या आपको पासपोर्ट से जुड़ी ये बातें पता थी। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। हमारे साथ आखिर तक बने रहने के लिए शुक्रिया।